हेलो दोस्तों, मैं अक्षता, आप सभी की एजुकेटर, आप सबका स्वागत करती हूँ ग्लोबल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। Paper 1 preparation for nta ugc net examination के लिए ग्लोबल ऑनलाइन एप्लीकेशन एक कंप्लीट कोर्स लेकर आया है, जिसके अंदर हम पूरा सिलेबस ऑफ पेपर 1 पढ़ने वाले हैं। आज के लेक्चर में Logical Reasoning यूनिट से जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ दैट इज़ SYLLOGISM। इसके अंदर मैं अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स पढ़ाऊंगी आपको SYLLOGISM के साथ ही साथ based questions upon it. Okay, so questions cover करेंगे, साथ ही साथ अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाली हूँ। इसके अंदर मैं अलग-अलग शॉर्ट ट्रिक्स एंड ट्रिक्स आपको समझाऊंगी और टॉपिक में बेसिक्स टू advance level आपको पढ़ाने वाली हूँ। एंड साथ ही साथ जो क्वेश्चंस है SYLLOGISM के दोस्तों, ये वेन डायग्राम की मदद से हम इसको पढ़ने वाले हैं। विदाउट एनी फर्दर ड्यू थोड़ा सा कोर्स के बारे में एक बार ही देख लेते हैं and then will begin up with the lecture. If you are targeting for the DECEMBER 2023 JRF, तो पेपर 1 का अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करना is very much important. And इसी प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए global online application has come up with a complete course, जिसके अंदर हम पूरा सिलेबस कवर करेंगे, keeping in mind the difficulty level and the paper pattern of the question paper. इसके अंदर आपको फॉलोइंग फीचर्स प्रोवाइड किए जाएंगे: daily live lectures in Hindi as well as in the English language. इस लेक्चर्स के द्वारा हम आपको अलग-अलग टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करेंगे। फुल सिलेबस नोट्स जो कि एक पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल रहेगा, आप मोबाइल फ़ोन से भी इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। 60 प्लस मॉक टेस्ट, इन मॉक टेस्ट के द्वारा आप आपका प्रिपरेशन टेस्ट कर सकते हैं दोस्तों, और जो क्वेश्चन मॉक टेस्ट में आते हैं वो डायरेक्टली एग्जाम में भी रेप्लिकेट कर सकते हैं। This is very much important. 2000 plus MCQ का एक question bank along with the detail solution, इसके अंदर आपको मिलेंगे पीवाईक्यूज, साथ ही साथ most repeated and highly expected questions in the examination. इसकी original fees is 4500 rupees, but फिलहाल इसके ऊपर 20% का ऑफर चल रहा है। You can access this complete course in rupees 3600 only. नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा आपको कॉन्टैक्ट करना है for the enrolment of course. इसके पहले अगर आप फ्री वीडियोस देखना चाहते हो तो ग्लोबल ऑनलाइन एप्लीकेशन के द्वारा देख सकते हैं। You have to install the global online application from the Play Store with such a logo. After opening it you will find such type of interface, जिसके अंदर स्टोर नाम का आइकन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। बाद में माई कोर्सेज पेज में यहाँ पे आपको कोर्स को सर्च करना है। Once you will open the course, कुछ इस टाइप का आपको यहाँ पे ओवरव्यू मिलेगा। कंटेंट में जाने के बाद यहाँ पे आपको फ्री डेमो वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे in Hindi as well as in the English language. साथ ही साथ यूनिट वाइज फोल्डर्स है, जिसके अंदर आपको मिलेंगे theory lectures, evaluation test, notes, mock test and MCQ lectures. So ये स्टार्टिंग टू एंड अगर आप रिलीजियसली इस पर्टिकुलर कोर्स को फॉलो करेंगे then surely you are going to score maximum marks in your examination. Okay, so चलते हैं हमारे लेक्चर की ओर, जहाँ पे हम पढ़ रहे थे <clears throat> SYLLOGISM के questions. Okay, so these are the questions. अभी यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें समझनी है। आज मैं, अ, सम नॉट वाली स्टेटमेंट पढ़ाने वाली हूँ, साथ ही साथ नो स्टेटमेंट पढ़ाने वाली हूँ।
एंड एज वेल एज एक कॉन्सेप्ट है ब्लैंक स्पेस का, वो भी मैं पढ़ाऊंगी आपको, ताकि आपको जो क्वेश्चंस है, वेन डायग्राम्स है, अच्छे से समझ आए। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर of today's class. Some dogs are bats, some bats are cat. कुछ डॉग्स ऐसे हैं जो बैट्स है and some bats are cats. So look here at the diagram, some dogs are bats and some bats are cats. ये हो गई हमारी डायग्राम, वेन डायग्राम, इस पर्टिकुलर दो स्टेटमेंट के लिए कि कुछ डॉग्स बैट्स है, ये वो डॉग्स है जो मैं यहाँ पे शेड कर रही हूँ। Okay, so these are those dogs जो बैट्स है and these are those bats जो कैट्स है। ठीक है, इस तरीके से। सो, ये हो गई हमारी वेन डायग्राम। कंक्लूजन की ओर चलते हैं। Some dogs are cats, some cats are dogs. हमने ऑलरेडी पढ़ा है, जब भी आपको सम वाली डायग्राम सामने आ जाती है और सम वाला ही कंक्लूजन पूछा जाता है। अभी हमारी वेन डायग्राम सम वाली तो खत्म हो गई, यहाँ पे कंक्लूजन किसका पूछा है आपको, कौन सा स्टेटमेंट है, सम वाला ही स्टेटमेंट है कंक्लूजन के अंदर भी। ठीक है, सो सम वाला ही कंक्लूजन अगर आपको मिले एंड स्टेटमेंट भी सम, अ, सम की ही हो, तब आप क्या करोगे, यहाँ पे देखोगे वेदर सर्कल एक दूसरे के ऊपर इंटरैक्ट कर रहे हैं या नहीं, या एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो रहे हैं या नहीं। यू हैव टू चेक कि सर्कल एक दूसरे के ऊपर इंटरसेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। ठीक है, whether the circles are intersecting directly और not, you have to check that specific point. So अभी देखना, some dogs are cats, dog की एंटिटी और कैट की एंटिटी का सर्कल एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो रहा है क्या डायरेक्टली? नहीं हो रहा है, क्योंकि डॉग और कैट का सर्कल बहुत ही दूर है, उन दोनों के बीच में बैट वाला सर्कल है, इसीलिए डायरेक्टली ये कंक्लूजन हमारा रॉन्ग हो जाता है। ये ऑलरेडी इस टाइप का क्वेश्चन हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा भी था। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे conclusion, that is some cats are dogs, कुछ कैट्स डॉग्स है। अगेन स्टेटमेंट वही है, सिर्फ एंटिटी चेंज किया गया है, कैट की जगह पे डॉग, डॉग की जगह पे कैट, दोनों का भी सर्कल एक दूसरे के ऊपर इंटरलिंक नहीं है या फिर ओवरलैप नहीं है directly, hence this statement is also going to be the wrong statement. So यहाँ से हमारा जो ऑप्शन आने वाला है neither one nor two follows, मतलब दोनों भी स्टेटमेंट फॉलो जब नहीं होते तब आप ये ऑप्शन चूज करने वाले हो, neither one nor two follows. इसका अर्थ क्या होता है बेसिकली, इसका मीनिंग होता है कि एक और दो दोनों भी स्टेटमेंट में से कोई भी स्टेटमेंट फॉलो नहीं करता। ठीक है, इस तरीके से। अभी इसी स्टे-, इसी क्वेश्चन को मैंने थोड़ा सा पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन में अगर आपको पूछा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन मैंने दिया है some dogs are bats, some bats are cats, same question and Venn diagram will be also same. Dogs are bats, some dogs are bats, and यहाँ पे some bats are cats. Okay, so इन दोनों के बीच में कैट्स एंड बैट्स के बीच में एक शेडेड एरिया है। मतलब शेडेड एरिया का मीनिंग क्या होता है, ये वो कैट्स है या फिर बैट्स है जो कॉमन दिखा रहे हैं एक दूसरे के साथ, मतलब ये वो बैट्स है जो कैट होने वाले हैं इस तरीके से, right. And this shaded portion ये क्या दिखाता है, ये वो शेडेड पोर्शन है जो दिखाता है कि कुछ डॉग्स बैट्स है, ठीक है, कुछ डॉग्स बैट्स है, ठीक है। सो अभी हम पढ़ने वाले हैं कुछ अभी पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन इन सम के डायग्राम। जब भी आपको मैंने अभी पढ़ाया है, जस्ट नाउ पढ़ाया है क्या कि अगर सर्कल एक दूसरे के साथ ओवरलिंक्ड नहीं है या फिर ओवरलैप नहीं है, एक दूसरे के साथ चिपका अगर हुआ नहीं है, तो डायरेक्टली हम उस सम के स्टेटमेंट को रॉन्ग कर देते हैं, जैसे कि अब भी हमने पढ़ा राइट प्रीवियस क्वेश्चन में। बट इसी स्टेटमेंट के सामने अगर मैं पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन लगाऊं या फिर संभावना वाली कंडीशन लगाऊं कि some dogs are cat is a possibility, देखना स्टेटमेंट तो वही है यहाँ तक का, बट इज अ पॉसिबिलिटी लगाया है यहाँ पे, क्या लगाया है, इज अ पॉसिबिलिटी लगाया है। सो, इस इज अ पॉसिबिलिटी कंडीशन के वजह से, संभावना की वजह से ये स्टेटमेंट हमारा राइट जाने वाला है। Once again I am repeating the same thing, क्या कि डॉग्स की और कैट का सर्कल एक दूसरे के साथ ओवरलैप्ड नहीं है, डायरेक्टली एक दूसरे के साथ चिपका हुआ तो है नहीं। सो सिंपल स्टेटमेंट अगर आता इधर तक ही कि, कि सम डॉग्स आर कैट्स, शायद इधर तक अगर स्टेटमेंट आता तो आप बोलते कि ma'am statement was a wrong statement, जैसे कि मैंने आपको पढ़ाया। But is a possibility, possibility वाली कंडीशन जब हम लगाते हैं तब ये स्टेटमेंट राइट स्टेटमेंट हो जाता है। गॉट इट? इसी तरीके से अभी सेकेंड स्टेटमेंट देखना, some cats are dogs, same statement है, सिर्फ एंटिटी की जगह बदली हुई है इन दोनों के बीच में। फिलहाल के लिए ऐसा कंसिडर करते कि शायद पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन अगर नहीं रहती तो कैट और डॉग का तो सर्कल एक दूसरे के साथ चिपका हुआ है नहीं, तो वो डायरेक्टली रॉन्ग हो जाता स्टेटमेंट। बट यहाँ पे इसी स्टेटमेंट के सामने पॉसिबिलिटी वाला कंडीशन जब लगाते हैं तब ये स्टेटमेंट राइट हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से दोनों भी जो कंक्लूजन्स है यहाँ पे वो राइट होने वाले हैं। So option number second will be no, sorry, option number last one, that is both 1 and 2 follows is the correct answer for the given question. दोनों भी स्टेटमेंट्स राइट जा रहे हैं। आई होप आपको दोनों क्वेश्चंस के बीच में अभी फर्क अच्छे से समझ आया होगा कि सिंपल स्टेटमेंट अगर पूछा जाए तो क्या करना है एंड कंक्लूजन वाले क्वेश्चंस में अगर सिंपल स्टेटमेंट के साथ पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन अगर ऐड की जाए तब क्या करना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और उसके पहले दोस्तों पेपर टू का एक study material global online application आप सभी के लिए लेकर आया है। इस पेपर टू के स्टडी मटेरियल में आपको इंपॉर्टेंट नोट्स और एमसीक्यूज मिलने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट नोट्स है, important MCQs, most repeated MCQs जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इस टाइप ऑफ एमसीक्यूज को कंपाइल किया गया है इंपॉर्टेंट नोट्स के साथ। सो ये पेपर टू का स्टडी मटेरियल आपकी, आपको मिलने वाला है the course fees of just 1280। इसकी ओरिजिनल फीस इज 1600, बट फिलहाल इसके ऊपर 20% का ऑफर चल रहा है। अगर पेपर टू का सब्जेक्ट में से इनमें से आपका कोई भी पेपर टू का सब्जेक्ट हो तो आप इस पर्टिकुलर कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा आपको कॉन्टैक्ट करना है for the enrolment of the course. Okay, so yes, this is the only compilation of notes and MCQ paper two का स्टडी मटेरियल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अभी यहाँ पे मैंने नो स्टेटमेंट का एक डायग्राम या फिर स्टेटमेंट यहाँ पे इंक्लूड किया है। ठीक है, नो स्टेटमेंट। ठीक है, तो पहले तो हमें ये बात यहाँ पे समझनी पड़ेगी, दैट इज कि नो की डायग्राम हम कैसे निकालेंगे। ठीक है, ओके, सो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैं नो के डायग्राम के लिए पेज यूज करूंगी। नो डायग्राम, नो की वेन डायग्राम हम कैसे निकालते हैं देखना। एक चीज़ है, ऑल के लिए डायग्राम हो गई हमारी, सम के लिए डायग्राम हो गई, अभी नो के लिए भी कवर कर देंगे, पर सम नॉट के लिए एज सच स्पेसिफिक डायग्राम नहीं है। वो कैसे हमें समझना है सम नॉट वाला कॉन्सेप्ट, वो हम इस ब्लैंक स्पेस कॉन्सेप्ट से समझने वाले हैं। ठीक है, तो नो डायग्राम क्या है पहले वो देखते हैं। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्टेटमेंट डालूँ कि some A R B no B R C, दो स्टेटमेंट लिए मैंने। इन दो स्टेटमेंट के बेसिस के ऊपर अभी डायग्राम निकालूंगी, देखना कैसे निकालती हूँ। सम ए आर बी की तो आपको आ जाएगी कि ये सो फॉर एग्जांपल ए का सर्कल है तो इन ए में से कुछ ऐसे हैं जो बी भी होने वाले हैं, सो ये वो ए है वो बी जो बी होने वाले, राइट। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी ऐसे बात करने से, सम ए आर बी वो है बी है ऐसा करके। ठीक है, तो, तो कभी कभार टंग स्लिप हो जाती है, please understand that and sorry for the inconvenience. Some A R B मतलब ये वो शेडेड पोर्शन में कुछ ए है जो बी होने वाले हैं। ठीक है, बट नेक्स्ट स्टेटमेंट अगर हम पढ़ेंगे यहाँ पे नो बी आर सी, अभी यहाँ पे आने वाली है नो की डायग्राम। जब भी आपको नो की डायग्राम आती है ऑलवेज रिमेंबर इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, no A no B R C का मीनिंग क्या होता है बेसिकली हिंदी में कि कोई भी बी ऐसा नहीं है जो सी नहीं है।
कोई भी बी ऐसा नहीं है जो सी है, ठीक है, आपको समझना है, कोई भी बी ऐसा नहीं है जो सी होने वाला है, ठीक है। इट मीन्स बी और सी के अंदर रिलेशन आएगा पर नेगेटिव रिलेशन आएगा, ऑलवेज रिमेंबर। मतलब बी और सी के साथ कोई भी कनेक्टिविटी नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है या फिर नेगेटिव कनेक्टिविटी है, नेगेटिव रिलेशन है। गॉट इट? इस तरीके से हम नो वाली डायग्राम निकालने वाले हैं। Okay, so no B R C, इसका मीनिंग है कि बी और सी के बीच में नेगेटिव रिलेशन एग्जिस्ट करने वाला है या फिर नेगेटिव, अ, हम क्या बोल सकते हैं, कनेक्शन रहने वाला है, ठीक है। चलते हैं इसी क्वेश्चन के अंदर जहाँ पे नो वाला स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं पहले। Some sim are card, no card are word and no word is start. बहुत ही, अ, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, कंक्लूजन यहाँ पे मिसिंग है। मैं कंक्लूजन, अ, इंटेंशनली मिस किया है मैंने यहाँ पे क्योंकि मैं वो आपको फॉर्म करके बताने वाली हूँ। जैसे कि देखना, अभी पहले तो हम स्टेटमेंट के बेसिस के ऊपर वेन डायग्राम निकाल लेते हैं, ठीक है। So look here, some sim are tarred, कुछ ऐसे सिम है जो क्या है, कार्ड है। Now you must have been become pro for some diagram, right? Some card are word, कुछ ऐसे कार्ड है जो वर्ड है, ओके? और ऐसा कोई भी वर्ड नहीं है जो टार्ड है, ठीक है। इसीलिए नो वर्ड इज टार्ड के बीच में मैं नो वाला डायग्राम निकाल लेती हूँ। ये हो गया वर्ड एंड ये हो गया tarred. Got it? Some sim are card, some card are word and no tarred word is tarred. Okay, इन दोनों के बीच में there is the negative relation, there is a negative relation. Again वही कॉन्सेप्ट लगानी है जो मैंने सम के बीच में आपको सिखाया था। सम सिखाते टाइम कि दो सर्कल्स एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप्ड है, ओवरलिंक्ड है या फिर चिपके हुए, तभी कॉन्सेप्ट राइट जाएगा या फिर रॉन्ग जाएगा, ठीक है। देखते हैं अभी कंक्लूजन नंबर वन, कंक्लूजन उसके अंदर नंबर वन कंक्लूजन देखना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको ऐसा पूछूं कि some sim are tarred, some sim are tarred, तो आप इस पर्टिकुलर कंक्लूजन को किस तरीके से डील करोगे? ऑलवेज रिमेंबर, ऑलवेज रिमेंबर, जो आपको डायग्राम की मदद से दिख रहा है या फिर जो शेडेड पोर्शन के और से दिख रहा है वही चीज राइट होती है। मतलब क्या, अगर मैं सिर्फ ये दो सर्कल्स को देखूँ यहाँ पे, तो इन दो सर्कल्स को देखने के बाद मुझे ये सिर्फ दोनों सर्कल के बीच में ये कुछ शेडेड पोर्शन वाली डायग्राम दिख रही है, राइट। तो हम यही बोल सकते हैं कि सम सिम आर कार्ड या फिर सम कार्ड आर सिम।
Got it? ये वो सिम है जो कार्ड है, ये वो कार्ड है जो सिम है। यही चीज हम बोल सकते हैं जब हम ये सिर्फ दो सर्कल्स देखते हैं। कुछ बच्चों के दिमाग में ये स्टेटमेंट आएगा कि मैम हम ये भी तो बोल सकते हैं कि ये वो सिम है, ये जो मैं यहाँ पे क्रॉस में दिखा रही हूँ, जो कार्ड नहीं है, राइट राइट, ये दिम-, आपके दिमाग में आ सकता है। सो, इसका एक सोल्यूशन है मेरे पास, बट फिलहाल के लिए आप इतना ही समझना है आपको कि जब भी हम दो डायग्राम्स देख रहे हैं या फिर दो सर्कल्स इस पर्टिकुलर डायग्राम में देख रहे हैं, तब दो सर्कल के बीच में चीख चीख के सिर्फ एक चीज सामने आपके आ रही है कि सिम या कार्ड के बीच में क्या रिलेशन है, सम सिम आर कार्ड या फिर सम कार्ड आर सिम। हम ये नहीं बोल सकते कि वो, ये वो सिम है ma'am, some these are the those SIM, ये वो सिम है जो कार्ड नहीं है, that is some SIM are not card, ये बोल नहीं सकते हम, ऑलवेज रिमेंबर। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि ये ब्लैंक स्पेस की ओर से आ रहा है। ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? ब्लैंक स्पेस की ओर से आ रही है। सिमिलरली अभी मैं यहाँ पे और एक, अ, छोटा सा आपको चीज़ बताऊं कि अभी आप बोलोगे कि मैम ये वो कार्ड है जो आप क्रॉस करके बता रहे हो, ये कार्ड और सिम में तो कोई रिलेशन नहीं है। So these are some of the cards which are not SIM, ये वो कार्ड है जो सिम के साथ नाता नहीं रखते, राइट राइट। सो ये भी तो रिलेशन आएगा सिम और कार्ड में, आएगा ऑब्वियसली, बट हम ये प्रूव नहीं कर सकते, 100% एक्यूरेसी के साथ हम ये नहीं बोल सकते कि some card are not SIM. हम सिर्फ देख के इतना ही बोल सकते हैं कि some SIM are card. Got it, got it. Similarly okay, similarly okay, अगर मैं यहाँ पे आपको बोलूं कि आपको सिर्फ दो सर्कल्स देखने हैं, कौन से दो सर्कल्स? कार्ड और वार्ड देखना है, तो आप क्या करोगे? सिर्फ ये पोर्शन देखोगे। कार्ड और वार्ड जब बोला गया तब सिर्फ इतना देखोगी। क्या तुम ब्लैंक स्पेस को देखोगे कार्ड और वार्ड के? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ब्लैंक स्पेस की अगर सिंपल भाषा में बोला जाए तो ब्लैंक स्पेस की उतनी एबिलिटी नहीं है कि वो आंसर राइट है या रॉन्ग है बता पाए। ठीक है, हम सिर्फ ये दो डा-, ये दो सर्कल्स कार्ड और वार्ड के सर्कल से सिर्फ इतना बता सकते हैं शेडेड पोर्शन की तरफ देख के कि ma'am some card are ward या फिर some card ward are card, कुछ कार्ड वार्ड है या फिर कुछ वार्ड कार्ड है, सिर्फ इतना बोल सकते हैं। क्या हम ये बोल सकते हैं कि मैम ये वो वार्ड है जो कार्ड नहीं है? So what does it mean in English कि ma'am these are some of the wards which are not cards, ये बोल सकते हैं? हाँ जी बोल सकते हैं, बट पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन में।
हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ बोल सकते हैं क्या? नहीं, ठीक है। सो अभी यही कॉन्सेप्ट आपको समझना है। सम नॉट की कंडीशन में मैं वो डिटेल में आपको और, अ, एक्स्ट्रा बताऊंगी, बट फिलहाल के लिए इतना काफ़ी है, ठीक है। सम सिम आर टार्ड, कुछ सिम और टार्ड पूछे हैं। सिम और टार्ड में कुछ रिलेशन दिख रहा है आपको? सिम और टार्ड के बीच में कोई रिलेशन दिख रहा है? नहीं। सिम और कार्ड में दिखेगा, सिम और वार्ड में भी रिलेशन नहीं है क्योंकि सर्कल ओवरलैप्ड नहीं है। सिम और वार्ड में रिलेशन नहीं है मैम, तो सिम और टार्ड में काय का रिलेशन आएगा? इसीलिए ये स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो जाता है। बट अगर इसी स्टेटमेंट को मैं ऐसे पूछूं आपको कि some seam are tarred is a possibility, is a possibility, तब आप ये क्या करोगे, ये स्टेटमेंट को थोड़ा सा सोचोगे क्या कि ma'am some seam are tarred तो है नहीं डायग्राम की मदद से, क्योंकि दोनों के बीच में कोई शेडेड पोर्शन कॉमन नहीं है। सिम और टार्ड कोई भी कॉमन शेडेड पोर्शन शेयर नहीं करती, इसीलिए हमने वो स्टेटमेंट गलत किया था। बट क्या वो कर सकते? हाँ जी कर भी सकते, हमें क्या पता, क्योंकि मुझे बताना यहाँ पे हमें सिम और वार्ड के बीच में तो कोई रिलेशन है नहीं, नाता है नहीं, शायद हो भी सकता है, शायद हो भी सकता है। और ऑलवेज रिमेंबर SYLLOGISM के क्वेश्चंस शायद जब आपको ऐसा लगे कि शायद ऐसा हो सकता है, मैम क्यों नहीं हो सकता, हो सकता, सकता जो है या फिर हो सकता है या फिर संभावना है, जब ऐसे डायलेमा आए दिमाग में तो सीधा सीधा स्टेटमेंट गलत करना है। इसीलिए मैंने फर्स्ट स्टेटमेंट को गलत किया था। बट यहाँ पे आपको क्वेश्चन क्या पूछा है, some seam are tarred is a possibility अगर पूछा जाए तो पॉसिबिलिटी तो है भाई, ज़रूर है, क्यों नहीं, इसीलिए यह स्टेटमेंट राइट हो जाता है। Got it? सिमिलरली अगर मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूं एज अ होमवर्क, बताना मुझे, बाद में पूछ लेती हूँ, फिलहाल दूसरा कॉन्सेप्ट देखते हैं, नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं। नो सिम आर टार्ड, कोई भी सिम टार्ड नहीं, सिम और टार्ड के बीच में कोई रिलेशन है? सिम और टार्ड के बीच में कोई रिलेशन है? नहीं है। सो इसीलिए ये स्टेटमेंट हम सीधा सीधा यहाँ पे राइट कर देते, कोई लॉजिक ही नहीं है, कोई लॉजिक ही नहीं है, ठीक है। ओके, सो नो वाला स्टेटमेंट तो काफ़ी सिंपल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और, जहाँ पे मैं बताऊंगी आपको some seam are ward Some sim are ward, सिम और वार्ड का सर्कल एक दूसरे के साथ ओवरलैप्ड है क्या मैम? ओवरलैप्ड नहीं है। अभी हमने सम के कॉन्सेप्ट में सीखा था, अगर सर्कल ओवरलैप नहीं है तो सीधा सीधा स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा, राइट? रॉन्ग हो जाएगा स्टेटमेंट। बट इसी स्टेटमेंट के सामने अगर मैं इज अ पॉसिबिलिटी लगाऊं तो ये स्टेटमेंट राइट हो जाएगा। सो, इस तरीके से आपको यहाँ पे सीखना है कि पॉसिबिलिटी वाली कंडीशन आ रही है, नो वाली कंडीशन आ रही है, सम नॉट वाली आ रही है, तो क्या करना है। सम नॉट तो अभी तक मैंने लिया भी नहीं, ठीक है, ठीक है, फाइन। सो ब्लैंक स्पेस वाला कॉन्सेप्ट मैंने अभी आपको जो बताया वही मैं दोबारा रिपीट करूंगी। यहाँ पे समझना है आपको क्या कि ma'am for example A some A are B, some B are C, अगर ऐसा स्टेटमेंट हो या फिर कुछ भी स्टेटमेंट हो आपके पास, ऑलवेज रिमेंबर हम एक आधा कंक्लूजन राइट है या रॉन्ग है वो कब किस किसके दम पे बेसिस के ऊपर बताते हैं, किस दम पे बताते हैं, किसके बेसिस के ऊपर बताते हैं। तो मैं ये आपको क्लियर कट बोलूँगी कि सिर्फ हम शेडेड पोर्शन की बेसिस के ऊपर बताते हैं, that is some A R B या फिर सम बी आर सी। सिर्फ यही बता पा रहे हैं, यस और नो, टेल मी। ये डायग्राम के शेडेड पोर्शन के बेसिस के ऊपर इतना ही बता पा रहे हैं हम। क्या बता पा रहे हैं कि ये वो बी है जो ए है या फिर ये वो बी है जो सी है, सिर्फ इतना ही बता पा रहे। क्या हम ये बता सकते हैं, क्या हम ये बता सकते हैं कि ma'am some A are not B, some A are not B, या फिर क्या हम ये बता सकते हैं some B are not C? ये दोनों भी हम बता सकते हैं, पर क्या हम ये दो स्टेटमेंट्स बता सकते हैं कि some A are not B, some B are not C? बिल्कुल नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि ये आंसर जो आ रहा है आपका, क्या वो शेडेड पोर्शन के द्वारा आ रहा है? नहीं आ रहा है। किसके द्वारा आ रहा है? ये आपका ब्लैंक स्पेस के द्वारा आ रहा है। मतलब ये, ये जो ब्लैंक स्पेस है ये बता सकता है ऑब्वियसली कि some A are not B. ये वो ब्लैंक स्पेस है वो बता सकता है कि some B are not C या फिर some C are not B, ये बता सकता है no doubt, but blank space ability नहीं रखता या फिर उतना उसका क्वालिफिकेशन नहीं है, ऐसा सिंपल वर्ड्स में बताऊं कि वो आंसर राइट है या रॉन्ग है बता सकता है। सो, ये कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है सम नॉट के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। सो, आपको ये चीज़ बहुत ही डिटेल में समझनी पड़ेगी। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको नहीं समझ आई तो कल के लेक्चर के पहले मुझे पूछ लेना, क्योंकि कल का लेक्चर मैं पूरे सिलोजिज्म्स के क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाली हूँ आपको, ठीक है। पॉसिबली कल का लेक्चर तो नहीं, आई थिंक मैं एक सेपरेट लेक्चर लूँगी उसके ऊपर, एंड ऑलमोस्ट मैं आपको 25 most important must solve questions of syllogism पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। सो यस, Without any further due, ये एक क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, solid as a homework and let me know the answer in the comment section. बहुत ही दमदार क्वेश्चन है जिसके अंदर मैंने पूरे कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व किए हैं, सम के, सम नॉट के, नो के, सम के और ऑल के, हर एक चीज़ मैंने यहाँ पे कवर की है। And please do not miss this session of 25 most important question based upon the syllogism और must do questions for the syllogism. Okay, so this was end of today's lecture. Thank you for joining it. आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक का हिट बटन शेयर करना है और यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कीजिए ताकि उन स्टूडेंट्स तक ये वीडियो पहुंच पाए। And please do subscribe to the channel and please hit, uh, please do hit the like button, ठीक है। And thank you for joining the session students. Have a great day everyone, bye bye.